मुझे ना मेरा स्किन का कलर लाइटन अप करना है, वाइटन अप करना है, कुछ भी करो बस मुझे गोरा बना दो। मेरी वाइफ मुझसे बात नहीं करती, मेरे हस्बैंड मुझसे बात नहीं करते या मेरे फ्रेंड्स मुझे एक्सेप्ट नहीं करते। क्यों? क्योंकि मेरा कलर डार्क है। ऐसे कमेंट मेरे यूट्यूब वीडियोस पे भरे पड़े हैं, आप कोई भी वीडियो उठाकर देख लो। तो मैंने सोचा इस टॉपिक को कवर अप करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। स्पेशली हमारी इंडियन सोसाइटी में गोरा रंग को माना जाता है कि वो ज़्यादा सुंदर है, जो कि बिल्कुल ही गलत है। आपका जो कलर है ना, जो डस्की कलर है, वो बहुत ही ब्यूटीफुल है। आपको सबसे पहले अपनी स्किन एक्सेप्ट करना पड़ेगा। मैं बहुत अगेंस्ट हूँ ये जो whitening वाला कंसेप्ट है उसके, बट फिर भी ये टॉपिक कवर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया था। आपने मुझे मेरी वीडियोस में कई बार ये बोलते हुए सुना होगा कि आप अपना स्किन का टोन चेंज नहीं कर सकते, आप सिर्फ हेल्दी ग्लोइंग स्किन अचीव कर सकते हो। बट फिर मेरे को कमेंट आता है ऐसा कैसे, बॉलीवुड सेलिब्रिटी तो अपना तीन चार शेड कलर लाइटन अप कर सकते हैं, तो हम क्यों नहीं कर सकते, हम भी तैयार हैं पैसा खर्चने के लिए। ऐसा कौन सा इंजेक्शन आता है, ऐसी कौन सी क्रीम आती है, ऐसी कौन सी गोली आती है जो हमारा कलर चेंज कर दे। मैं उसी के बारे में आज डिस्कस करने वाला हूँ। बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ का जो सीक्रेट है ना, वो आपको बताने वाला हूँ। ये सिर्फ उस गोली से होता है, इंजेक्शन से होता है, या सिर्फ फिल्टर लगे होते हैं। अब आप एक बार को इमेजिन कर कर देखो, आप जो फोटो खींचते हो इंस्टाग्राम पे, जो अपलोड करते हो, उस पर फिल्टर लगाते हो ना, तो आप कैसे एक्सेप्ट कर सकते हो जो मूवीज आ रही हैं या जो आपकी फेवरेट सेलिब्रिटी की वीडियो, उस पर फिल्टर नहीं लगा होगा। देखो, थोड़ा काम तो कैमरे का भी होता है, उस पर लाइटिंग का भी होता है। रिंग लाइट में वीडियोस बनती है, दस दस लाइटें लगी होती है उनके फेस के आगे, तो कॉम्प्लेक्शन तो देखो रियल नहीं दिखता, बट फिर भी हल्का फुल्का उसको एनहांस किया जाता है। कैसे, मैं आपको वो बताने वाला हूँ। हम डिस्कस करने वाले हैं ऐसा ब्यूटी ट्रीटमेंट जो हमारी इंडियन मार्केट में या ऑल ओवर द वर्ल्ड बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। हम डिस्कस करने वाले हैं उसके क्या साइड इफेक्ट्स होते हैं, आपको फॉलो करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और वो कितना सेफ है आपकी स्किन के लिए। हम आज की वीडियो में जो ट्रीटमेंट के बारे में बात करने वाले हैं वो एक ग्लूटाथियोन के बारे में। आप लोग बहुत टाइम से कमेंट कर रहे थे कि ग्लूटाथियोन पे वीडियो बनाओ, कौन सी क्रीम लेनी चाहिए, कौन सी टैबलेट लेनी चाहिए, इंजेक्शन लगाने चाहिए या नहीं लगाने चाहिए। उसी के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। मैं बहुत टाइम से इस टॉपिक को टाले जा रहा था, बट इट्स हाई टाइम आज इस पे वीडियो बनाई जाए। तो आप अभी के अभी हमारी वीडियो को लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को अभी के अभी शेयर कर लो, बिकॉज इस वीडियो में मैं बहुत डीप डिस्कशन करने वाला हूँ और आपको तरीके से बताने वाला हूँ कि ये ट्रीटमेंट आपने एक्चुअली फॉलो करना भी चाहिए या नहीं करना चाहिए। पहले थोड़ा ग्लूटाथियोन के बारे में जानते हैं। ग्लूटाथियोन जो होता है ना, वो एक एंटीऑक्सीडेंट होता है जो आपकी स्किन को फ्री रेडिकल से प्रोटेक्ट कर कर रखता है और साथ में आपकी स्किन को डिटॉक्स करता है। आपकी जो स्किन है ना, उसको कलर देने का काम करता है मेलेनिन पिगमेंट, और जो हमारा कलर होता है ना, उसमें मेलेनिन की पिगमेंट की क्वांटिटी होती है ज़्यादा, जिससे हमारा कलर थोड़ा सा डार्क होता है, और जिनका कलर फेयर होता है ना, उसमें मेलेनिन पिगमेंट कंपेरेटिवली कम होता है। जो ग्लूटाथियोन होता है ना, वो मेक श्योर करता है आपका मेलेनिन की प्रोडक्शन को करे कम, और जो लाइटर वाला मेलेनिन होता है वो आपकी स्किन में जाए ताकि आपका कलर लगे लाइटन अप। इसके साथ साथ ये डार्क स्पॉट और पिगमेंटेशन पे भी काम करता है। बट थोड़ा जाते हैं कि ग्लूटाथियोन आखिर बनाया क्यों गया था। ये एक दवाई थी जिनको लिवर फंक्शनिंग डिसऑर्डर हो जाता है ना, ये उनके लिए बनाया गया था। जब आपको लिवर फंक्शनिंग डिसऑर्डर होता है ना, तो आपकी पूरी बॉडी डार्क पड़ने लग जाती है। तो ये वाला इंजेक्शन बनाया गया था ताकि जो मेलेनिन आपका बढ़ गया वो कम हो पाए। और जो फार्मा कंपनीज थी ना, उन्होंने बहुत जल्दी रियलाइज कर लिया कि पूरी इंडियन सोसाइटी में लाइटन और वाइटन का कंसेप्ट बहुत ज़्यादा चलता है। और उसी के बाद ये प्रोडक्ट्स बैक टू बैक आना शुरू हो गए, इंजेक्शंस आना शुरू हो गए, टैबलेट्स आना शुरू हो गई और यहाँ तक जो डॉक्टर्स होते हैं वो भी प्रिस्क्राइब करना शुरू कर दिया है। जो प्रोडक्ट्स आना शुरू हुए हैं वो स्किन लाइटनिंग जेल्स आना शुरू हो गई है, स्क्रब्स आना शुरू हो गए हैं जो टॉपिकली आप लगा सकते हो। इसके अलावा टैबलेट्स आती हैं और इंजेक्शंस आते हैं। टोटल तीन तरीके होते हैं जो आप ग्लूटाथियोन को ले सकते हो। एक आप ले सकते हो इंजेक्शंस के थ्रू, दूसरा टैबलेट्स या कैप्सूल के थ्रू और तीसरा है टॉपिकल एप्लीकेशन। पर थोड़ा ग्लूटाथियोन की रिसर्च के बारे में जाते हैं कि क्या रिसर्च हुई है। कोई तरीके से रिसर्च नहीं की गई कि ग्लूटाथियोन के कितने साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, वो कितना सेफ है और आपको कितना टाइम तक उसको लेना पड़ेगा कि आपको विजिबल रिजल्ट्स मिले। बेसिकली हमें ये पता ही नहीं कि कितना इफेक्टिव है और कितना डोज में लेना चाहिए। और इसी वजह से बहुत सी रिसर्च बीच में आई थी, बहुत सी रिपोर्ट्स बीच में आई थी कि बहुत से लोगों ने ओवरडोज ले लिया ग्लूटाथियोन का और उनकी डेथ भी हो गई। It's very risky. तो आपको ग्लूटाथियोन बिना डॉक्टर्स के प्रिस्क्रिप्शन के ना टैबलेट्स लेनी चाहिए ना इंजेक्शन लेनी चाहिए, वो तो मैं किसी हालत में आपको रिकमेंड करूंगा ही नहीं। बट फिर भी अगर आपका कोई बहुत पुराना डर्मैट है जो आप श्योर हो बहुत एक्सपीरियंस है, उनके प्रिस्क्रिप्शन पर ही लो और उनकी बताई गई डोजेज पर ही लो। सबसे सेफ रहता है टॉपिकल एप्लीकेशन ग्लूटाथियोन का, जो आजकल बॉडी लोशंस तक में आना शुरू हो गया, क्योंकि आजकल लोग बॉडी भी लाइटन अप करना चाहते हैं, फेस भी लाइटन अप करना चाहते हैं। सबसे सेफ होता है ग्लूटाथियोन का टॉपिकल एप्लीकेशन। उसमें बहुत से प्रोडक्ट्स आना शुरू हो गए। आप डिस्क्रिप्शन में जाओगे ना, मैं अलग अलग प्रोडक्ट्स लिस्ट कर दूंगा कि क्या क्या प्रोडक्ट्स आप ले सकते हो और वो बिल्कुल सेफ रहेंगे आपकी स्किन के लिए। आपने मेक श्योर करना है अगर आप ग्लूटाथियोन का इंजेक्शन लेने का प्लान करो तो do it at your own risk, जो कि मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा और आपको नहीं लेना चाहिए। उसकी मैं वजह आपको बताता हूँ। जो ग्लूटाथियोन है ना, वो आपको कभी भी एक बार में फ़ायदा नहीं देता। जो उसका इंजेक्शन होता है पर्टिकुलरली, आपको छः से सात बार लोगे उसके बाद ही थोड़ा बहुत रिजल्ट दिखना शुरू होगा, और वो भी हाई डोजेज में। और हाई डोजेज का आप मतलब समझ रहे हो कितने साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। आपको रैशेस की दिक्कत आ सकती है, आपको इरिटेशन हो सकती है, आपको ब्रीदिंग में प्रॉब्लम हो सकती है। बेसिकली उसके इतने साइड इफेक्ट्स है कि मैं बता भी नहीं सकता। तो आपको इस चीज़ में जाना ही नहीं चाहिए। पैसे की तो बात ही नहीं है, आप पैसे ज़रूर खर्च सकते हो, बट आपकी बॉडी में ही दिक्कत हो जाए तो क्या फ़ायदा ऐसी whitening का भी। जो आपका कलर है ना, सच बता रहा हूँ, बिल्कुल ही परफेक्ट है, उसी में कंफर्टेबल रहो। अब आते हैं इसके ऊपर कि बॉलीवुड सेलिब्रिटीज ये कैसे कर लेते हैं। देखो, बहुत से और भी ट्रीटमेंट्स होते हैं जो लोग फॉलो करते हैं। स्किन लाइटनिंग थेरेपीज आती है, बहुत हाईटेक फेशियल्स आते हैं, आप वो फेशियल्स करवा सकते हैं, पीआरपीज ले सकते हैं, स्किन लाइटनिंग laser treatments आते हैं, आप वो ले सकते हैं। बेसिकली आप जितना स्किन केयर फॉलो करते रहोगे ना, आपकी स्किन का टेक्सचर इंप्रूव होता ही रहेगा। और जो बॉलीवुड सेलिब्रिटीज होते हैं ना, यकीन मानो उनका भी कलर कोई चेंज नहीं हो जाता। जो आप देखते हो उसके ऊपर लगा होता है बड़ा सारा मेकअप और सारा लाइट्स का ही जादू होता है। कभी उनका बिना मेकअप की फोटो तो देख कर रखो, ऐसा कोई मेजर डिफरेंस नहीं आता। जो आपको डिफरेंस दिखता है, जो हम देखते हैं ना कि नाइन्टीज़ की एक्ट्रेस आज 2023 में इतनी गोरी कैसे लग रही है, वो सही बताऊं आधे से ज़्यादा तो कैमरा और लाइट्स का ही कमाल है। आप कोई अपनी फ्रेंड को भी देख लो जिनका कलर कंपैरेटिवली डार्क होता है, वो उसको एडिट कर कर गोरा कर लेती है। Same is valid for the celebrities.
उन्नीस बीस होना बहुत मामूली बात है। जब आप एक अच्छा स्किन केयर फॉलो करते हो तो आपके कलर में चेंज आता है, बट इतना मेजर नहीं कि तीन चार शेड चेंज हो जाए। और जो ये सेलिब्रिटीज़ है वो रेगुलरली इन्वेस्ट करते हैं, वो डर्मेटोलॉजिस्ट पास जाते हैं और ऐसे बहुत से ट्रीटमेंट्स आपको रिकमेंड किए जाते हैं जो लेजर ट्रीटमेंट्स होते हैं, और वो थोड़ा थोड़ा आपकी स्किन में चेंज लाना शुरू कर देते हैं। इसके अलावा एक और ट्रीटमेंट जो आप फॉलो कर सकते हो अगर अपनी स्किन में चेंज देखना चाहते हो, वो है केमिकल पील ट्रीटमेंट। मैंने केमिकल पील्स के ऊपर पहले भी वीडियो बनाई हुई है। जो केमिकल पील होता है ना, वो बेसिकली काम कैसे करता है पहले आपको वो बताता हूँ। जो हमारी स्किन की टॉप लेयर है ना, उसमें जो सेल्स होता है उसके साथ वो रिएक्ट करता है और सारी जो डेडनेस होती है, जो हमारी स्किन में इंपरफेक्शन होती है, उसको हटा देता है, वो लेयर ही हट जाती है, जिससे रिवील होती है बेबी सॉफ्ट क्लियर स्किन। पर देखो इसका भी थोड़ा बहुत नुकसान होता ही है। जब आपकी स्किन की टॉप लेयर हट गई है तो आपकी स्किन हो गई है पहले से सेंसिटिव, तो जैसे ही आप धूप में निकलोगे तो आपकी स्किन डैमेज हो जाएगी। तो सनस्क्रीन लगाना बहुत ज़्यादा मैंडेटरी है। इसके अलावा रिंकल्स और फाइन लाइन्स की समस्या भी आपको काफ़ी जल्दी आएगी, बट फिर भी ये बहुत ज़्यादा सेफ है बाकी ट्रीटमेंट्स के मुकाबले। आजकल मेजर ब्रांड्स में जैसे मिनिमलिस्ट ने, पिलग्रिम ने भी अपनी केमिकल पील्स निकाल दी जो कम परसेंटेज में होती है, और आप वो ईजिली फॉलो कर सकते हो बिना कोई साइड इफेक्ट्स के। आप अपने फेस पे उसको लगाते हो, दस मिनट रखते हो और वॉश ऑफ कर देते हो, और ऊपर एक मॉइस्चराइजर लगाया जाता है, दिन में एक सनस्क्रीन लगाया जाता है, और आपने इसको फॉलो करना होता है हफ्ते में एक बार। बट जिन केमिकल पील्स की मैं बात कर रहा हूँ ना, वो फॉलो की जाती है बाय डॉक्टर्स बहुत हाई कंसंट्रेशन में। उससे आपकी स्किन में एक बहुत ज़्यादा चेंज होता है, आपकी स्किन प्रॉपरली पील होती है। आप जैसे ट्रीटमेंट करा कर आते हो, दो से तीन दिन में आपकी स्किन पील होना शुरू हो जाती है। ये ट्रीटमेंट सिर्फ स्किन को वाइटन अप करने के लिए नहीं कराया जाता। आपके फेस पे अगर एक्ने है, रिंकल्स हैं, डार्क स्पॉट हैं, उनको हटाने के लिए भी केमिकल पील्स कराए जाते हैं। और जो ये Bollywood एक्टर्स होते हैं ना, ऐसा कोई Bollywood एक्टर एक्चुअली है ही नहीं जिसने केमिकल पील ना कराया हो, बिकॉज आपकी स्किन की टॉप लेयर ना रेडिकल्स के कॉन्टैक्ट में आके डैमेज हो जाती है, तो इस डैमेज स्किन को हटाते हैं तभी क्लियर और ग्लोइंग स्किन नजर आती है। तो अगर आप प्लान कर रहे थे कि मुझे इंजेक्शन लगाना है या मुझे गोली खानी है, तो आज उस आइडिया को ड्रॉप कर दो। रादर ग्लूटाथियोन की जेल्स लो, क्रीम लो, स्क्रब लो, या जो प्रोडक्ट आप इजीली परचेज कर सकते हो टॉपिकली उसको लो। इसके अलावा आप केमिकल पील्स फॉलो कर सकते हो, ये बहुत ही अमेजिंग रहती है आपके लिए। बाकी आप फिर भी कोई डर्मेटोलॉजिस्ट पास जा सकते हो और उनसे प्रॉपर गाइडेंस ले सकते हो। ऐसे बहुत से फेशियल्स आते हैं जो प्रॉपर मशीन से किए जाते हैं और वो बहुत हद तक आपकी स्किन टोन को लाइटन अप कर सकते हैं, या सही बताऊं तो ब्राइटन अप कर सकते हैं, आपकी स्किन टोन पे ग्लो ऐड कर सकते हैं। और अगर आप रेगुलरली मेंटेनेंस लेते रहोगे ना, जैसे सेलिब्रिटीज रहते हैं, तो आपका भी कॉम्प्लेक्शन प्रॉपरली क्लियर और ग्लोइंग लग सकता है। पर एक चीज आप बांध लो, दुनिया में कोई आपको गोरा नहीं कर सकता, और सच बताऊं हमें गोरा होना भी नहीं है। आप अगर अपने स्किन टोन के साथ ही कंफर्टेबल नहीं हो ना, कॉन्फिडेंट नहीं हो, तो दुनिया में आप कोई चीज़, सच बता रहा हूँ, अचीव नहीं कर सकते। अपनी स्किन में रहो कॉन्फिडेंट, और सही बता रहा हूँ, अगर आप कॉन्फिडेंट होगे ना तो ऑटोमेटिकली ग्लोइंग लगोगे। पर मैं ये नहीं कहता स्किन केयर फॉलो नहीं करो, मैं हर वीडियो में अपनी जोर देता हूँ कि हमें कोई चीज़ के लिए परेशान नहीं होना, पर इसका ये मतलब नहीं है उसका सोल्यूशन ना ढूंढे।
आप रेमेडीज फॉलो करो, मैं कितनी रेमेडीज आपको बताता हूँ। बाकी साथ में ग्लूटाथियोन की जेल्स यूज करो, कोई ऐसी चीज़ कंज्यूम मत करो। बॉडी के अंदर जाने का आप मतलब समझ रहे हो कितना नुकसान हो सकता है आपकी बॉडी को। और हमारे को मेक श्योर करना है अगर कोई चीज़ हमारे को फ़ायदा नहीं देती तो एटलीस्ट नुकसान तो ना दे। इसी चीज़ पर मैं हमेशा जोर देता हूँ। बाकी देखो मेरा ये एफर्ट था आप लोगों को बताने का कि whitening जैसा कंसेप्ट एग्जिस्ट नहीं करता और आपको उसे फॉलो नहीं करना। हमें सिर्फ अपनी स्किन को ब्राइटन अप करना और हेल्दी बनाना है। अगर आपकी स्किन हेल्दी है ना तो ऑटोमेटिकली आप सुंदर लगोगे। बात में दम लगाओ तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, ये वीडियो उन लोगों के साथ शेयर ज़रूर करना जो पीछे पड़े हैं, भाई मुझे बस गोरा कर दे, उनको बताओ भाई तेरे को गोरा नहीं होना, स्किन को बढ़िया कर ले, तू ऑटोमेटिकली सुंदर दिखेगा। बाकी अपनी बाकी चीज़ों पे काम करना शुरू कर, ढंग से पानी पिया कर, ढंग से खाना खाया कर, अपने को फिट रख, अपना पेट अंदर कर सबसे पहले, तो खुद ब खुद तू सुंदर लगेगा। तब तक हम आपसे मिलेंगे बहुत ही जल्दी एक अमेजिंग वीडियो के साथ। Until next time, this is your host Rohit Sachdeva, good bye.